कि चाला तिलंगाना कल्चर पढड़ों का हुंदी लगन शिनन नहुंत पूरू चाला पथंगस और पिला तें पच्पशवलの हैं को जब पथंग पिलाते थे तो बड़ी जोड़ से पिलाते थे कोई धील द्राज भर गरितता था भील के कन्ने डालता था कोई खीच की पतंग खरसता था जब खीची जाती कोई सामने आलेगी पतंग काटी जाती अरे भाई साधी में से काट थे क्या मांजे में से काटो दम में तो बलते थे ये पतंग फेस्टिवाल है तो हमारे मेरे बड़े भाई जो काउंसल चेर्मेन हमारे सामी गवर साथ ये हमारे पुरारे शहर में हम लोग खोब पतंग दिलाएते हैं पतंग का मतलब भी पुरारा शहर है और पुरारे शहर में जब तिलसंगराथ फरस्टिवाल आती तो एक मैले से जितने गिराउंड रहते फुल हो जाते हारे के आद में पतंग हुआ करती थी पतंग भी बड़ी हजीब हजीब होती थी और खिसमी पतंग होती थी एक घड़ी चाप पतंग बलती थी कई नाम रखे गए थे पतंगे और हमारा जो ओल्ड चिटी का दबील पुरा नाला था महाँ पर ही माजा सोता जाता था आज में बड़ी खुछी है हमारे अजमेरी चंदुलाल साथ जोहानेबल मिस्टाफ टोरिजम श्री विंकर टेशम गारू हमारे सेक्रेटी टोरिजम आईस श्रीमति सुनी था भगवाद आई एफस मेजर जनरल सिरिनवास राउ साथ बहुत खुशी की बात है हैजराबास से तालोक है वो भी बहुत पतंग बिलाएते है मुझे फखर है कि एक हमारे मिल्टी के बहुत बड़े आफिसर जो आज हमारे तिलंगाले से जिनका रिष्टा है हैजराबास से रिष्टा है आज हमारे पास उनको मुख़ा दिया गा है उसके लिए हम डिफेंस के संट्रम इस्टका भी शुक्रिया आदा करते है श्री हरे किशना नारू डारेक्टर डिपार्प्रेट आफ कल्चर बड़ी मेनस से जल से ये अरे किशना है रनिद्रा भारती बड़ल चुकी है लोगों को इंट्रेक्टर में प्रगाम मिल रहे है बहुत मेनस से काम करते है श्री शंकर रेटी साहब अस्टेंड डारेक्टर आफ इंडियन टेरिजम श्री प्रहन कुबार सलोकी साहब काइट कंसल्टेट अंड इस्पेशल गेस्ट मिसिस मलगत पुर्णा इंडियन मॉनिटर जो हमारी हमालिया की पहाड की बुलंदी तक चुकी होगे उसे भी मैं मुबारक बात देता हूँ और तमारे बहियों और बहिनों सोब को मेरा सलाम और नमस्का काइट फेस्टिवल तलंगाला बनने के बाद हमारे हानेबल सीम साब ने कोई भी फेस्टिवल बहुत दोंदाम से मनाते हैं ना के पहले की तरह पहले किदर आता था फेस्टिवल किदर जाता था पता ही ने चलता था बर हमारे हानेबल सीम साब तलंगाला रखाले के बाद तलंगाले के एक-एक फेस्टिवल को बहुत दूम से मना रहे हैं आच काहिट फेस्टिवल के अंदर 12 मुमालिक से लोग आए तकरเemिन 43 टीमे इस काहिट फेस्टिवल में इसा ले रहे यह हमारा कलचर हमारी तैजिजीब है हमारे शर्मा साथ भी यहां बैटे है definite हमारे महान सियम है जो हर फेस्टिवल के लिए बजट देते हैं और बहुत दूम से मनाते है आज परेट ग्राउंड पर काफी बड़ी बड़ी पतंगे हैं जो हम बच्पन में नहीं देगे थे आज देख रहे हैं जिसकी हाईड और जिसकी ब्रिज जो है पचास पचास सो सो दो दो सो फिट है यह फेस्टिवल एक खुछ आइन फेस्टिवल होता है इसमें लोग खुछी मनाते हैं प्यार जताते हैं एक दुसरे से आगे बढ़ते हैं पतंग बात उलाते हैं और एक दुसरे की पतंग काड़ते हैं बुराइने शेहर में हर महला में बड़ी बड़ी जाँ चाहते हैं बड़े बड़े जाँ ग्राउंड होते हैं लोडीज बगर लगा जाते हैं कौन कितने पतंग काड़ा है कौन कितनी पतंग पिलाए है उसका रिकार्ड जमा किया जा था आज यहाँ पर लोजान हमारे बच्चे हमारे साथी है इसकाइट फेस्टिमल में इस्टा ले रहा है मुस्वत दिल की गहरा हैं से मुबारक बात देता हूँ और सबसे जादा तूरिजम डिपार्टमेंट को मुबारक बात देता हूँ हमारे मिनिस्टर जाफ को मुबारक बात देता हूँ कि इस फेस्टिमल को बढ़ावा दिया जा रहा है यहीनन तोड़ा कास्टी हो गया है एक जमाना पहले बहुत सस्ती थी पतंग मांजा बहुत सस्ता था, तागा बहुत सस्ता था और आदमी उड़ा सकता था मैं समझता हूँ अगर उस पे थुआ सबसेटी देकर गरीबं को तागा और पतंग भी देंगे तो यखिनन सुब लोग उलाएंगे और इंजाए करेंगे बिस्ता साथ, आप साग गुजारिश करो तो आप पतंग में मांजे पे तागे पे सबसेटी देजे साथ को भूलके तागे सुब लोग इसको इंजाए कर से किए मुझे भूलाने पर वो तोरिजम डिपार्टमेंट का शुक्री आदा करता हो और यगीनगे इसी तरह हमारे स्टिट पे तरक्ए हर फस्टिवल को बहुत धुन से मना जाए 가까 हमारे सीम सापका जो सपने जोसे ले लन न चौ persistence auenगारा आगे जाका ज़ाग ज़रू बनेगा यहाँ पर हर कास के, हर लोगों के, हर फेस्टिवल को रिस्पेट दी जाती है और हमारे सीम यगीना इंडिया में लंबर वन सीम है जो हद तरिजे से लैन आपर कंड्रोल करते हुए तमाम लोगों को खुशिया मनाने का मौका दे रहे काईट फेस्टिवल क्या है, हम खुशी माना आते हैं एक दूसरे के साथ मिलकर ईद की तरह पतंग पिलाते हैं काड़ते हैं इसके लिए मैं हमारे टोरिजन डिपार्टमेंट के तमाम होते दारों को मिर्स्टर साब को मुबारक बात बता हूँ जेत रहे लागे जेता हैं